हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे संसाधनों का वर्गीकरण, यानी संसाधनों का वर्गीकरण किन किन आधार पर किया गया है। उसके बाद हम उत्पत्ति के आधार पर जो दो तरीके से किए गए हैं, जैव संसाधन और अजैव संसाधन, इस पर आज चर्चा करेंगे। उसके बाद अगले वीडियो में उपयोगिता के आधार पर, फिर स्वामित्व के आधार पर और फिर विकास के आधार पर। तो हम चार डिवाइड भागों में इसको बांटे हैं, आप लोग चारों पार्टों को देख लीजिएगा, आसानी से समझ जाएंगे। तो ये आज पहला पार्ट है, उसके बाद फिर हम अगले दिन दूसरा पार्ट डालेंगे, उसी तरीके से डालते रहेंगे चार दिन। तो यहाँ पे संसाधनों का वर्गीकरण चार निम्नलिखित आधार पर किए गया है, किए गए हैं। यहाँ पे देखिए, उत्पत्ति के आधार पर जैव और अजैव, उपयोगिता के आधार पर दो भागों में बांटा गया है, एक नवीकरणीय संसाधन और अनवीकरणीय संसाधन। स्वामित्व के आधार पर संसाधन को चार भागों में बांटा गया है और विकास के आधार पर भी संसाधन को चार भागों में बांटा गया है। तो आज हम बात करेंगे उत्पत्ति के आधार पर, तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्पत्ति के आधार पर संसाधन दो प्रकार के होते हैं, जैव संसाधन और अजैव संसाधन। तो पहले हम जैव संसाधन पढ़ते हैं, फिर अजैव संसाधन पढ़ेंगे। तो यहाँ पे जैव संसाधन समझ लेते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे वैसे संसाधन जिनकी प्राप्ति जैव मंडल से होती है, जिनमें सजीव के लक्षण मौजूद होते हैं। वैसे संसाधन जिनकी प्राप्ति जैव मंडल से होती है और जिनमें सजीव के लक्षण यानी सजीव जो जीव जंतु होते हैं उनके लक्षण मौजूद होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, जैव संसाधन कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए मनुष्य में ये सजीव के लक्षण है। उसके बाद वनस्पति, वनस्पति जो है जंग, झाड़ जंगल, इनमें भी यह सजीव के लक्षण है। मछली में भी मत्स्य यानी मछली, पशुधन इत्यादि में जो है ये सब जो है संसाधन है, लेकिन ये जैव संसाधन है, ठीक है, जिनमें सजीव के लक्षण पाए जाते हैं। उसके बाद अजैव संसाधन देखिए यहाँ पे वैसे संसाधन जिनमें सजीव के लक्षण नहीं पाए जाते हैं उन्हें अजैव संसाधन कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे जितने भी पृथ्वी में अजैव मतलब जितने भी चीज है और जिनमें जान नहीं है वो क्या है, अजैव संसाधन। जैसे चट्टान हो गया, चट्टान में क्या जान है, नहीं है चट्टान में जान, तो चट्टान हो गया, धातु हो गया, खनिज हो गया, उसी तरीके से जितने भी चीज हैं जिनमें जान नहीं है वो अजैव संसाधन है। तो आज के लिए इतना ही, फिर अगले वीडियो में हम वह उपयोगिता के आधार पर बात करेंगे कि संसाधन को कितने भागों में बांटा गया और कि किस तरीके से उसको मतलब समझना है वो समझेंगे। आज हम बात करें उत्पत्ति के आधार पर, यानी उसका उत्पादन किस तरीके से होता है। जैव संसाधन यानी जिनमें सजीव हो, जिनमें जान होता है और जिनमें जान नहीं होता है। तो आज के लिए इतना ही, बात करेंगे फिर अगले वीडियो में। तो आप लोग आज ये वीडियो देख लीजिए और इसको एक दो बार रिवाइज कर लीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में। साथ ही साथ अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल बटन भी जरूर दबा लें। Thank you.